बागवट्ट जी जिस फल को या जिस ओशदी को सबसे जादा बढ़ाई करते हैं, बखान करते हैं, वो मैंने बताया त्रिफला चून है बागवट्ट जी का ये कहना है कि प्रत्वी पर अगर कोई अमृत चीज है, अमृत तत्व है, तो वो ये त्रिफला है त्रिफला में तीन फल है, आवला है, बहेडा है, हरडे है लेकिन जो महत्तु की बात आपको समझने की है वो ये कि हर बहेडा, आवला इसको हमेशा एक, दो, तीन के अनुपात में ही उप्योग करें बागबटे जी ने त्रिफला उप्योग करने के लिए बोला है लेकिन उसके साथ उनोंने एक महत्तु की बात जोड़ी है कि इसको अकेला कभी भी उप्योग ना करें या तो इसमें गुड मिलाएं, या तो इसमें शहद मिलाएं अकेला उप्योग करना हो, तो ज्यादा दिन ना करें नहीं तो आपको कुछ कमजोरी सी महसूस होगी जादा दिन से मतलब तीन महीने के आगे ना करें तो मैंने जो बताया रात को अगर तरिफला ले रहे हैं तो या तो आप दूद के साथ ले पानी के साथ तरिफला लेना माने अकेला तरिफला लेना ऐसे ही बागवट्ट जी कहते हैं त्रिफला जैसी ही एक वस्तू है त्रिकटू है फिर ऐसे करकरके उन्होंने पूरी 108 की सूची बताई है अब मैं उसको विस्तार में नहीं जाना चाहता क्योंकि थोड़ा समय कम पढ़ रहा है मेरे पास और मुझे आगे की कुछ बाते हैं जो छूटी हुई है वो बतानी है त्रिफला जैसी कुछ वस्तूओं के बारे में मैंने कल कहा था जीरे के बारे में कहा था आपको थोड़ा हीं के बारे में कहा था अजवाईन के बारे में कहा था ऐसे ही अपने घर में एक बहुत अच्छी चीज है जिसके बारे में मैं कल छूट गया बोलना लेकिन बोलना जरूरी है वो है मैथी का दाना बागवटी जी कहते हैं कि अपने रसोई में आवला हरडे बहेडा इन तीनों के बाद कोई अच्छी चीज है तो अजवाईन फिर उसके बाद बोला तो जीरा फिर उसके बोला तो हींग और उसके बाद फिर वो बोलते हैं सबसे अच्छी चीज है मैथी का दाना इस मैथी के दाने के बारे में इसकी जो विशेष्टा है मैथी की ये वात नाशट है और कफ नाशट है वात और कफ दो बीमारियों को जड़ से खतम करने की शक्ति इस मैथी में है मेथी पित्त को बढ़ाती है वाद को कम करेगी कफ को कम करेगी पित्त को बढ़ाएगी इसका मतलब यह हुआ कि मेथी उपियोग अगर आप करते हैं तो बाद की बीमारियां खतम हो जाएंगी पूरी तरह से और कफ की बीमारियां खतम हो जाएंगी पूरी तरे से पित्त की बीमारियां बढ़ सकती है क्योंकि मैथी पित्त को बढ़ाती है तो जिन लोगों को पित्त की बीमारी पहले से हैं उनके लिए बिनती है कि वो मैथी का उपयोग ना करें जिनको पित्त की बीमारी पहले से है वो मैथी का उपयोग ना करें पित्त की बीमारी आप समझते हैं एसिडिटी होना, हाइपर एसिडिटी होना, अलसर होना, फैप्टिक अलसर होना मुह में पानी आना, खाने का हजम नहीं होना खाना खाने के दो तीन गंटे बाद भी खाने का टेस्ट मुह में रहना डकारे आना वगरा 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 हिचकी आना ये ज़्यादा थर पित्त से जोड़ी हुई बीमारिया तो मैथी के लिए बागवट्टे जी कहते हैं कि पित्त के रोगी छोड़ कर बात और कफ्किर होगी इसको भरकी मात्रा में ले सकते हैं अब बात की विमारियां अगर आपकी हैं गुट्पे दुखना, कमर दुखना, कंदे दुखना, जोड़ों का दर्द होथी का उपियोग जरूर करें जरूर करें रात भर उसको रखें, सुबह उठकर मेथी दाने को चबा चबा के खाएं, चबा चबा के खाने का महत तो बहुत है कई लोग मेथी की फंकी लेते हैं पिसा हुआ मेथी होता है ना, उसकी फंकी लेते हैं, लेकिन फंकी का महत तो इतना नहीं है जितना चबा कर खाए हुए मैथी का है क्यों? कारण उसका ये है कि जैसे ही मैथी आप चबाते हैं लार बनना बहुत तेजी से शुरू होती है क्योंकि मैथी का जो स्वाद है न वो कटुक है कशाय स्वाद है उसका तो उस स्वाद की कोई भी चीज आप चबाएंगे बहुत तेजी से लार बनेगी और वो लार मैंने आपको पहले ही बता दिया है आपके जीवन के लिए बहुती महतुपुन रुप्योगी है इसलिए मैथी दाने को चबा कर खाने का असर बहुत गहरा और बहुत अच्छा होता है तो आप मैथी दाना नियमित रूप से अपने घर में रखें रसोई में रखें उसका उप्योग करें इस मैथी दाने के लिए एक बात वैसे मैंने महसूस की है हमारे जादातर घरों में अचार जितमें भी बनते हैं सब में मैथी होती है जादातर तो आप बागवट्ट जी की बात अगर मानते हैं और सुनते हैं तो जो भी अचार में मैथी है वो अचार नहीं है और उशदी है दवा है माने आप कभी भी अपने जीवन में ऐसे अचार खाने से परहेज ना करें जिसमें मैथी है मैथी है तो जरूर खाएं वो चाहे आम का अचार हो चाहे कोई भी दूसरा नीवू का हो या जो भी अचार आप डालते हैं मेथी है तो जरूर उस अचार को आप खा सकते हैं कुछ अचारों मेथी के अलावा ये भी होती है अजवाइन होती है अगर अजवाइन है तो आप जरूर अचार खा सकते हैं क्योंकि महत्तु की बात जो आपको मैं समझाना चाहता हूँ वो ये कि किसी भी अचार पर किसी भी फल पर औशदियों का असर फल से जादा होता है जो विज्ञान की बात है वो ये कि आपने अचार डाला तो मालो आम का फल था आम के फल का अचार डाला अब इस पे मैथी पढ़ गई या इस पे पढ़ गया ये अजवाइन पढ़ गई तो अजवाइन और मैथी दो ऐसी आउशदिया है जो दूसरे के प्रभाव को बहुत कम और अपने प्रभाव को बढ़ा देती तो कई लोग ऐसा घबराते हैं न मुझे अचार खाना तो अच्छा लगता है लेकिन खा नहीं सकता क्योंकि मुझे ऐसी तकलीफ है मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर मैथी पड़ी हुई है किसी भी अचार में और आप वात के रोगी है या आपको कफ की तकलीफ है तो बे जिजग वो अचार खाईए तो अचार के साथ मैथी जाएगी और अचार में पड़ी हुई मैथी का असर पानी की मैथी से कई गुना ज्यादा हो जाता है मैंने जो मैथी आपको बताई वो पानी में रात को डालके सुबह खाना इसका जितना असर है लेकिन अचार में डाली हुई मैथी का असर इससे कई गुना ज़्यादा है क्योंकि अचार में ये मैथी पांच-छे महीने साल बर पड़ी रहती मैथी के बारे में बागबटी जी कहते हैं कि तेल में मिलाकर अगर आपने इसको रख लिया तो मात बही है कि अचार में तो तेल भी है बिना तेल के अचार नहीं है मैथी उसमें डल गई तो आप समझ लीजे कि इसकी शक्ती जो काम करने की है वो 20 गुनी ज़्यादा होती है कम से कम 20 गुनी ज़्यादा होती है तो इसलिए अचार में पड़ी हुई मैथी जितनी पुरानी होती जाएगी आपको उतनी ही लाबकारी है और ठीक यही बात उन्होंने अजवाइन के लिए लिखी है कि अजवाइन अचार में पढ़ गई है तो आप समझ लो कि वो बहुत गुनी बढ़ गई है अब मैं ये दूसरे तरह से सोचता हूँ कि हमारे घर में जो माताएं बहने हैं वो कितनी वैग्यानिक है कि अचार के रूप में मैथी को या अजवाइन को इस तरह से डालती है वो अंजाने में कितना बड़ा विग्यान का काम कर रही है जान कर करें तो आप सोचो कितना गर्व हो, कितना गौर्व हो लेकिन अंजाने में वो कर रही हैं तो ये बात मैं विशेश रूप से आपके ध्यान में लाना चाहता हूं कि जिस घर की माताएं अचार बनाना जानती है वो बहुत वैग्ञानिक है बले उन्होंने अपनी माँ से सीखा हो या दादी माँ से सीखा हो या नानी मां से सीखा हो अंजाने में आपने एक ऐसी चीज सीख लिए है जो दुनिया के बड़े बड़े डॉक्टर नहीं जानते कोई भी MBBS, MD डॉक्टर से पूछ के देख लीजे उसके बारे में कुछ नहीं जानता और चुकि वो जानता नहीं है तो अंजाने में कह देता अचार मत खाओ जी हाँ, नहीं तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा उसको ये मालूम नहीं है कि मैथी दाने का अचार है अजवाइन का अचार है, जीरे का अचार है तो ये जीरा है, मैथी दाना है, अजवाइन है हींग का अचार एक बनता है तो बागवट्टी जी कहते हैं कि जितने तरह के फलों के अचार हम बनाते हैं उसमें आयरुवेदिक आउशदी अगर पढ़ गई है तो वो फल का असर कम है आउशदी का असर जादा है और आयरुवेदिक आउशदियों को कुछ विशेश कम्बिनेशन में तेल के साथ अगर आप उप्योग कर रहे हैं तो असर सबसे जादा है माने बागवट्ट जी के हिसाब से अचार आप जरूर खाएं लेकिन इसमें उन्होंने बोला है कि अचार महत्तु की बात है थोड़ा आगे बढ़ते हैं वो हमारे रसोई घर में एक चीज के बारे में बहुत बखान करते हैं माने बहुत बढ़ाई करते हैं वो यह कहते हैं कि जो लोग खाने के बाद पान खाते हैं चूना मिला कर वो जिन्दगी भर वात के रोगी होंगे नहीं जो खाने के बाद पान खाते हैं चूना मिलाकर वो जिंदगी भर वात के रोगे होगे नहीं माने चूना वो बोलते हैं सबसे बहतरीन वातनाशक औशदी है मैथी का दाना तो है ही चूना उससे थोड़ा एक डिगरी उपर है मैथी दाने से चूना सबसे अच्छी वातनाशक औशदी है चूने के बारे में बागवट जी का बहुत बहुत रिसर्च है और वो ये कहते हैं कि ये भगवान की दी हुई प्रचंड मात्रा में अद्बुत ऐसी चीज है जो आपके बात के सब रोगों को दूर करेगी माने घुटने दुखते हैं कमर दुखती हैं कंदा दुखता चूना खाई है फिर वो कहते हैं कि इतना ही नहीं शरीर में कैल्शियम जो है ना कैल्शियम ये एक घटक है माइक्रो न्यूट्रेंट इसको कह सकते हैं अंग्रे जी में सुक्ष्म पोशक तक तो है ये केल्शियम के वारे में जो गंभीर बात है आज के विग्यान के हिसाब से जो मैं कहना चाहता हूँ भागवट जी ने तो साड़े तीनेजार साल पहले कह दिया आज का विग्यान उसको प्रूफ कर रहा है केल्शियम की कमी अगर शरीर को है तो आपको बीसियों नहीं पचासियों बीमारियां आएंगे केल्शियम की कमी अगर है शरीर को तो पचासियों बीमारियां आएंगे क्या क्या आ सकता है हर तरह का दर्द आपको होगा मास्पेशियों का दर्द, हड्डियों का दर्द, सब तरह का हड्डियों की जितनी विक्रतियां हैं वो सब केल्शियम की कमी से आएंगे हड्डियों के जितने रोग हैं वो सब केल्शियम की कमी से आएंगे फिर वो कहते हैं कि रक्त के बहुत सारे रोग केल्शियम की कमी से आते हैं रक्त के रोग, खून की बीमारे फिर वो कहते हैं कि बहुत सारे कफ के रोग केल्शियम की कमी से आते हैं तो केल्शियम कम नहीं होने देना चाहिए जो विज्ञान आज का कहता है, आधुनिक विज्ञान ये कहता है, कि केल्शियम वो माइक्रो न्यूट्रियंट है, वो सुख्ष्म पोशक्तत्व है, जिसके शरीर में रहने पर ही दूसरे सुख्ष्म पोशक्तत्व उपयोगी होते हैं. ये बारे-पंद्रे साल का रिसर्च है एक वाक्य में मैंने खतम कर दिया कैल्शियम की उपस्थिती में ही बाकी सभी सुक्ष्म पोशक तत्तो उप्योगी होते है इसका मतलब ये है कि अगर आपको शरीर में विटेमिन C का असर देखना है तो कैल्शियम चाहिए विटेमिन A का असर देखना है तो कैल्शियम चाहिए विटेमिन B का असर देखना है तो कैल्शियम चाहिए अगर विटेमिन D का असर देखना है तो भी कैल्शियम चाहिए विटेमिन K का असर देखना है तो भी कैल्शियम चाहिए protein अच्छे से आपके शरीर को काम में आएं तो calcium चाहिए carbohydrates ठीक से आपके शरीर को मदद करें तो calcium चाहिए fats आपके शरीर में dissolve होते रहें और जहां जरूरत है वहां lubrication में मदद करते रहें तो calcium चाहिए माने समझ लीजे कि calcium अगर नहीं है तो शरीर में सब कुछ बीमारियां आने ही वाली है इसलिए कैल्शियम की उपलब्दता शरीर को होनी ही चाहिए अब इसके बारे में बागवटी जी कहते है आदुनिक विज्ञान ने अभी प्रूफ किया बागवटी जी पहले ही कह गए कि हमारे शरीर की 40-45 वर्ष की उम्र तक जो कुछ भी हम खा रहे हैं इसी मैंसे हम को कैल्शियम मिलता रहता है सबसे ज़्यादा कैल्शियम आप जानते हैं दूद में है दूद फिर दूद के बाद दही दही के बाद मठा मठे के बाद मक्खन मक्षन के बाद भी इन सब में भरपूर कैल्शियम है फिर आपने खाया संतुरा, मुसम्मी नारंगी, अंगूर, द्राक्ष जो भी खटे फल, आम वगेरा वगेरा सब में कैल्शियम भरपूर मात्रा में है फिर सबसे ज़्यादा कैल्शियम फलों में माना जाता, केले में है केला भरपूर खाना चाहिए क्योंकि कैल्ियम का सबसे बड़ा बंडार है और आसानी से हज़म होता है तो ऐसे जो फल है इनका जो कैल्शियम है ये 40-45 साल तक हमें आसानी से मिलता रहता है क्योंकि शरीर की जो बायो केमिस्ट्री है 40-45 साल तक एकदम दुरुस्त और तंदुरुस्त रहती है जठर अगनी भी तीवर रहती है बाकी सब फंक्शन ठीक है लेकिन जैसे ही 45 की उमर खतम होती है माताओं को ये बात विशेश रूप से कह रहा हूँ बहनों को माताओं को जैसे ही आपकी 45 की उमर पूरी होती है और आपका मैंसी साइकल बंद होता है मासिक धर्म आपका बंद होता है उसी समय आपको कैल्शियम हजम होना कम होना शुरू होता है आप कितना भी ये सब चीज़े खाएं केला भी खाएं ये भी खाएं लेकिन कैल्शियम उतना पूरती नहीं करता क्योंकि कैल्शियम को शरीर में डाइजेस्ट कराने वाला जो हार्मोन है वो तभी तक आपको है जब तक आपकी मासिक चक्र की शुरुवात है मासिक चक्रबंद होते ही ये हार्मोन कम होता है आप जानते हैं कई हार्मोन कम हो जाते हैं तो कैल्शियम डाइजेस्ट होना बहुत मुश्किल होता है तब आपको जरूरत पढ़ती है कि बाहर से कैल्शियम लें इसलिए सम माता हैं इस बात को ध्यान दें और इसको गांट बांद लें कि 45 की उमर होते ही चूना खाएं क्योंकि अत्रिक्त बाहर से कैल्शियम उसी से मिलेगा चूना जरूर खाएं आप सब के लिए और आपको भी है चूना खाएं क्योंकि आपकी उमर भी 45 की जब पूरी होगी तो ये जो कैल्शियम है वो आपके लिए परियाप्त नहीं है जो फलों से और सबजेों से आ रहा है कुछ अत्रिक्त चाहिए और चूनकि बाकी सब माइक्रो न्यूट्रियंट्स कैल्शियम की उपस्तिती में ही काम आएंगे इसलिए इस पर ध्यान दीजे तो शायद इसलिए इस देश में एक परंपरा विक्सित होई है पान खाने की ये पान खाने की परंपरा बहुत वैग्यानिक है बहुत ही वैग्यानिक जिसने भी शुरू की वो बागवट का पक्का चेला रहा होगा, बहुत समझकर उसने ये शुरू की, और ये अद्वुत है अद्वुत मैं इसलिए कह रहा हूँ कि भारत की सब जातियों में उत्तर से दक्षिन, कूरब से पश्चिम ये परमपरा है, कहीं भी चले जाओ, आप सिक्किम में चले जाओ, अरोनाचल में चले जाओ, वो भी पान खाते हैं, और आप धुर दक्षिन में आ जाओ, तो यहां भी है उत्तर में चले जाओ, कहीं भी चले तो ये पान खाना भारतिय सब्धिता का एक बहुत महतुपून अंग है जो स्वास्थ से जोड़ा हुआ है बस ध्यान इतना ही रखिए कि पान जो है, चूने का ही खाना है पान कभी भी कत्थे वाला ना खाएं क्योंकि कत्था आपके लिए उतना उपयोगी नहीं है कत्था स्वाद के लिए आप उपयोग करते हैं चूना और शदी के लिए उप्योग करते हैं ये बात मैं एक बार पहले भी कह चुका हूँ आज फिर से इसलिए कह रहा हूँ कि कुछ नए चेहरे मैं देख रहा हूँ कल बहुत सारे नए और आज भी बहुत सारे नए चेहरे आए हैं अब वो ये जरूरी बात से बन्चित रह जाएं इसलिए मैंने ये दुबारा से कहा है तो आपके रसोई में मेती दाना हो गया चूना हो गया पान हो गया फिर पान के बाद आपको जीरा हींग वगरा वगरा अजवाईन ये सब हो गई ऐसी कुल 108 औशदिया है गरीब से गरीब आदमी की रसोई में ये औशदिया है इनका भरपूर उपयोग करिए एक औशदी के बारे में बागवट जी कहते हैं और भी महत्यू की है दालचीनी दालचीनी के बारे में बागवट जी कह रहे हैं कि वायू के जितने भी प्रकोप हैं जैसे दमा, अस्थमा ये वायू की विमारिया अस्थमा, दमा, वात की विमारिया वायू की तो इनको खतम करने में या समाप्त करने में या इन विमारियों को ठीक करने में बड़ी मदद करता है दालचीनी और दालचीनी के बारे में बागबटी जी कहते हैं कि ये दमा अस्थमा इनको तो खतम करेगा ही बात के सब रोगों को खतम करेगा कफ के रोगों को भी खतम करता है कफ के रोग आप समझते हैं खासी है, सरदी है, जुकाम है मोटापा है, वजन बढ़ना ये सब कफ के रोग है तो इन में भी दमा जैसी बीमारियों जितना असर है दमा पे उतना ही इस पर भी है कफ की तो दालचीनी का भी उपयोग आप कर सकते हैं आपकी बीमारी के हिसाब से दालचीनी आप सब जानते हैं आसानी से आपको पहचान में भी आती है बस उसका उपयोग करते समय ध्यान रखें कि ये ज़्यादा उपयोग ही है पाउडर के रूप में कई बार मैंने देखा है भोजन बनाते समय हम दालचीनी का पत्ता डाल रेते हैं या उसकी वो जो चाल जैसी है वो उतना उपयोग नहीं आता जितना पाउडर करके वो उपयोग में आता है और दालचीनी के बारे में बागवट्टी जी कहते हैं कि इसको अगर उपयोग कर रहे हैं तो आप गुड के साथ इसको खूब घिसिये रगड ये ऐसे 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 खूब अच्छे से गुड मिले फिर खाईए फिर पीछे से थोड़ा गरम पानी पीजिये अद्बूत परिनाम और अगर आप शहद ले सकते हैं तो शहद के साथ तो इसका मरदन मरदन एक शब्द उन्हों ने इस्तेमाल किया मरदन माने गिसना रगडना तो वो कहते हैं कि खूब रगड करके मरदन करके शहद में ऐसे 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 पांस साथ मिनिट फिर चाटिये और थोड़ा हलका गुनगुना पानी पीजिये तो आपके शरीर के कम से कम तो पचास रोग ये अकेला दालचीनी खतम कर देगा कम से कम पचास कफ के रोग और वात के रोग तो ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं अपने रसोई में हैं अभी मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ रसोई से बाहर निकलता हूँ क्योंकि रसोई में अगर मैं बोलू तो और तीन चार दिन जाएगा आपको और ज़्यादा विस्तार से ये जानना है तो मैंने बार बार कहा है पुस्तके है एक पुस्तक है जो रसोई घर पही केंद्रित है जिसका नाम है स्वदेशी चिकित्सा और एक दूसरी है सौंदरे चिकित्सा मने इसकिन के जितने डिसीज हैं बाहर हैं आप ले जाएए बागवट्ट जी के ही सारे सूत्र हैं बस इतना ही हमने किया है कि भाशा थोड़ी सरल की है और उपियोग आप कर सकें आज के समय में उस हिसाब से उस सूत्र को लिखा है लेकिन जितने सूत्र हैं किताबों में वो सब परीक्षण करके लिखे गए 6-7 साल हमने खुब परीक्षण किया है परिणाम मिले हैं तब ही उनको लिखा है ताकि किसी को फाइदा तो हम दें अच्छा है, नुकसान किसी का ना हो, हमारे कहने और करने से, मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ, बागबटी जी कहते हैं कि भगवान ने, प्रकरती ने, हमको जो बहुत सारी चमतकारिक चीज़ें उपलब्द कराई हैं, भगवान ने या चमतकारिक चीज़ें हमें उपलब्द कराई हैं, उसमें से एक है गाय, और गो मूत्र के बारे में वो बहुत बखान करते हैं, बखान शब्द आप समझते हैं, खूब प्रशंसा करना, खूब प्रशंसा करना, वो कहते हैं कि ये गाय का मूत्र अदबुत है, अदबुत है मतलब वो ये कहते हैं कि वात पूरी तरह से खतम करने की शक्ति इसमें है कफ पूरी तरह से खतम करने की शक्ति इसमें है और पित पित के रोगों को भी खतम करने की शक्ति है कुछ आयुरोवेदिक आउशदियों के साथ वात और कफ को तो ये अकेला ही खतम कर देता है पित्त को खतम करने के लिए इसमें कुछ आउशदिया मिलानी पड़ती है लेकिन वो कहते हैं कि जीवन में तीन तरह के जो जितने रोग हैं वात पित्त कफ इनकी कुल संख्या मैंने आपको सबसे पहले दिन बोली थी लिए अगर किसी एक वस्तू में है तो ये गोमूत्रे मैथी का दाना वात को कम करेगा कफ को कम करेगा पित्त को खतम नहीं कर सकता पित्त को कई बार बढ़ा देता कई लोगों को ये महसूस होगा मैथी दाना खाएं तो जलन ज़्यादा होती है गैस बनती है मूँ सूख जाता है तो आप समझ लो पित बढ़क गया आपका तो उन लोगों के लिए तकलीफ है लेकिन वो कहते हैं कि यह गोमूत्रे का ऐसी चीज है जो बात पित कफ तीनों को सम में लाने के लिए सबसे जादा मदद करता है अब ये तो उन्होंने लिख दिया साड़े तीन हजार साल पहले तो जरूर कुछ अब्जर्वेशन किये होंगे हमको इस पर भरोसा कम होता था जब ये बात मैंने पहली बार पढ़ी तो भरोसा कम होता था कि क्या अदुबुत चीज बता रहे हैं वो वाद पितकफ तीनों को एक साथ सम्में ला सकता है थोड़ा सा मामूली हेर फेर करना पड़ेगा पितके रोगियों के लिए बाकी के लिए तो कुछ नहीं करना तो फिर हम लोगों को जब शक हुआ कि शायद ये इतना असरकारी नहीं हो सकता तो गोमूत्र पर हम लोगों ने कुछ परिक्षन किये हमारा एक बहुत बड़ा समू है इस देश में तो उसमें बहुत तरह के लोग हैं वेग्यानिक भी है डॉक्टर भी है वगरा वगरा तो कुछ वेग्यानिक और डॉक्टरों ने मिलकर का करके देख लो बागवट्टी जी कह रहे हैं तो हो सकता है जरूर इसमें कुछ गंबीर बात हो करके देख तो जब करके देखना शुरू किया तो पिछले लगबग 5-6 वर्षों में गोमूत्र पर हजारों परिक्षन किये हजारों सबसे पहले तो उसका हमने केमिकल एनलेसिस कराया कि आखिर गोमूत्र है क्या तो सबसे ज़्यादा उसमें पानी है पानी के अलावा क्या है तो पता चला पानी के अलावा उसमें कैलशियम है तो पता चला पानी के अलावा उसमें सलफर है पानी के अलावा उसमें आईरन है पानी के अलावा उसमें ऐसे जीवन के 18 सुक्ष्म पोशक तत्व हैं जो शरीर को बहुत ही उप्योगी है पानी तो है इगो मूत्र में आपके भी मूत्र में पानी है लेकिन पानी के अलावा उसमें बहुत कुछ ऐसा है जो आपके मूत्र में नहीं है मनुश्य मूत्र में नहीं है केल्शियम है, आइरन है, सिलीकॉन है, बोरॉन है एफी है, मेगनीज है, मेगनीशियम है ऐसे 18 सुक्षुम पोशक्तत अब मैं आपको पहले दिन की बात याद करा रहा हूँ ये 18 सुक्षुम पोशक्तत तो एक साथ अगर किसी चीज में है, तो मिट्टी में है मिट्टी, खेत की मिट्टी में और दूसरी अगर किसी चीज में एक साथ है, तो गाय के मूत्र में दूसरी कोई भी चीज में अगर है तो गाय के मूत्र में पहली चीज जिसमें है मिट्टी और दूसरी कोई चीज तो गो मूत्र तो गो मूत्र का प्रयोग आप जरूर कर सकते हैं यह जो संपूर्ण घटक वाली एक पएपदार्थ है या द्रव्य पदार्थ है इसके बारे में वो कहते हैं कि ये बहुत अच्छा है, चमत कारिक है तो हम वो लगा के करके देख लो तो इसका पहले हम लोगों ने केमिकल एनलिसिस कराया एक लेबरेटरी में गाय का मूतर डिब्बे में भरके दिया शीशी में भरके कि जरा देखो इसमें क्या है तो छे महीने के बाद, लगबग आठ महीने के बाद लखनव एक शहर है भारत का जिसका बड़ा नाम है, बड़ा जिकर है, उत्तर प्रदेश की राजदानी है वहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रयोगशाला है, उसका नाम भी बता दूँ, ताकि आप चाहें तो उनसे कन्फर्म कर ले प्रयोगशाला का नाम है CDRI, Central Drug Research Institute भारत में दवाओं पर औशदियों पर काम करने वाली ये सबसे बड़ी संस्था है तो इनके यहां सबसे पहला टेस्टिंग हुआ, शीशी में भरा गोमूत्र हमने दिया और तीन चार तरह के गोमूत्र दिये, एक तो वो जर्सी गाय होती है न, जर्सी गाय, विदेशी गाय, उसका भी दिया होलिस्टियन, फ्रीजियन, जाती की गाय का दिया, और जो भारत की गाय है, देशी गाय अपनी, उसका दिया तो वेग्यानिकों ने छे से आठ महीना लगाया, फिर रिपोर्ट आई, रिपोर्ट के बाद पता चला कि शरीर की बीमारियों को खतम करने के लिए जितने गटक चाहिए, वो सब गोमूत्र में हैं, सब के सब सब के सब अब जैसे मैं आपको नाम लेके कहूँ आपको तवचा का कोई भी रोग हो गया कोई भी रोग हो गया तवचा का तो इसका मानिया आपके शरीर में एक घटक कम हुआ घटकों की कमी से ही रोग होते वो घटक का नाम है सल्फर एक chemical कम होता है जिसका नाम है sulfur जिनको भी skin disease होंगी उनके शरीर में sulfur कम हो जाएगा ये है बात अब गाये के मूत्र में भरपूर मात्रा में है sulfur भरपूर तो हम लोगों ने क्या किया कि ये त्वचारोग वालों को एकठा करके sulfur चाहिए तो सल्फर हम चाहे तो होमियोपेथी में दे सकते थे उनको सल्फर चाहे तो आईरुवेद में भी दिया जा सकता था हमने ना होमियोपेथी में दिया ना आईरुवेद में दिया उनको का वही गोमूत्र में सल्फर है और आपको सल्फर की जरूरत है तो आप पी के देख लो तो उन मेंसे कुछ ने पिया, कुछ ने नहीं पिया कुछ को लगा कि कैसे पिया है इसमें बगएरा बगएरा बहुत सारी तकलीफे हैं वो एक आदमी तो मुझे कहता था राजी भाई इतनी बास आती है कैसे पी सकता हूँ और वो रोज एक बोतल दारू पी लेता था गोमूत्र पीने में उसको बास आती थी तो मैं उसको समझाता था भाईया दारू की जो बास है उससे अच्छी तो ये है लेकिन वो माना ने खेर, जिल लोगों ने पी लिया हमने देखा कि सवा महिने से ही उनके तवचा का रंग बदलना और उनका जो रोग है वो बदलना शुरू हुआ तीसरे महिने तक आते आते संपूर रोग थे और क्या-क्या रोग ठीक हुए सोराइसिस ठीक हुआ जो कभी ठीक नहीं होता, आप जानते है एलोपैती वाले तो कहते हैं सोराइसिस ठीक ही नहीं होता सोराइसिस के बारे में वो कहते हैं कि आदमी मरे तो ठीक होता है ये भाशा है डॉक्टरों की तो वो सोराइसिस ठीक हुआ एक्जीमा तो इतने आसानी से ठीक हुआ कि बहुत ही आसान खुजली, खाज, दाद, सब तरह के तवचारों ठीक हुए तो बात समझ में आई कि बागवट्टी जी सही कहते है फिर हमने इसका एक्सपरिमेंट गुटने दुखने वालों पे किया गुटने दुखते हैं, कमर दुखती, कंधा दुखता है और देखा कि रिजल्ट बिलकुल सही है 15-20 दिन में ही असर है फिर हमने इसका प्रयोग कफ वालों पे किया खासी है, सर्दी है, जुकाम है 20-20 साल की खासी है, 25-25 साल की खासी है अब आप जानते 20-25 साल की खासी ही तो दमाई हो जाती है या तो टीवी में बदल जाती है तो उसमें देखा तो इतना तीवर असर है इसका कि अगर आप ट्यूबर कुलोसिस के किसी भी पेशेंट को सरकार का इलाज करा है आप खुद कर लेंगे एक्सपरिमेंट मैं तो 20 यों बार कर चुका सरकार का इलाज आप जानते हैं एक गोलियां डॉट्स की गोलियां टीवी के मरीजों को देते हैं और कहते हम फरी में बांट रहें तो एक आदमी को आप बोलो कि डॉट्स खाए और इलाज कराए और दूसरा ऐसा ही आदमी पेरलल ले लो इसको टीवी है अस्थमा है दमा उसको को नहीं तुम सिर्फ गोमूत्र पियो और कुछ मत करो फ्रेश गोमूत्र माने फ्रेश जो उता जा तो आप देखेंगे कि वो डॉट्स की गोली खाने वाले को चार महिने से छे महिने लगेंगे और ये गोमूत्र पिने वाले को सवा महिने से दो महिना ही लगेगा और ठीक होगा और ये एक बार ठीक हुआ गोमूत्र पिके इसको दुबारा टीवी नहीं आएगी क्योंकि गोमूत्र बीमारी ही ठीक नहीं करता प्रतिरोधक शक्ति इतनी बढ़ा देता है ऐसे कुछ मरीज एम्स में हमने चिन्नित किये ज्यादा एक्सपरिमेंट हमने एम्स के डॉक्टरों की मदद से किये तो All India Institute के कुछ मरीज जिनको डॉट्स दी जा रही है नियमित रूप से टीवी के लिए वो आते हैं उनको शीशी में भर-भर के ये दे दिया और ये नहीं क कहा कि ये गोमूत रहे क्योंकि कहो तो खाएं नहीं और पियें नहीं उनको कहा ये बहुत अच्छा सीरफ है आप इसको पीते रहो अब वो आते थे शिकायत करते थे कि ये कैसा सीरफ है इसमें कुछ बास सी आती है दूसरे सीरफ तो मीठे मीठे लगते हैं कि बाई ये सीर जब दूसरे तरह का है, तो उनको बताएं तो पिये नहीं और हमारा experiment हो नहीं, तो हमें तो करना था, तो उनको बताए गया, तो यह हमने देखा, कि dots का जो काम करने का है, dots मने उसके जो micro nutrients, उसके घटक, जो शरीर पर काम हो रहे हैं, गोमूत्र पीते ही, उनके काम करने की शक पीमारी जो छे महिने में खतम होने वाली थी, वो दो सवा दो महिने में संपूर्ण जड़ से ठीक हो गई, फिर जब वो ठीक हो गए, तब उनको हमने बताया कि भाईया, वो शीशी में भरके जो दिया था, वो गोमूत्र था, तो तुरंत नाक चड़ गई उनके, ठीक हो रहे, कहते हैं जी आपने तो बहुत अच्छा कर दिया, हमको हमारी संभावना नहीं थी कि हम जिन्दा भी बचेंगे, लेकिन नाक तब भी चड़ गई, तो ये जो नाक चड़ती है हमारी, ये अब कम कर दीजे इसको चड़ाना, गाय का मूत्र अद्भुत है, बहुत ही अ अभी जो लेटेस्ट हम काम कर रहे हैं, आज की तारीख में जब मैं आपसे कह रहा हूँ, इस समय ज़्यादा काम हो रहा है कैंसर पे, कि गोमूत्र का कैंसर पे असर देखो क्या होता है, तो गले का कैंसर, आहरनली का कैंसर और पेट का, इन तीन कैंसरों पर सबसे अच्छ और combinations है मतलब कि गो मूत्र में ये मिलाओ और ये मिलाओ और इतनी मात्रा में मिलाओ और इतनी वो करके देख रहे हैं और वो करके देखने के लिए एक बड़ा hospital बन रहा है इस देश में आप कभी भी वहाँ जा सकते हैं 11 फरवरी से काम करना शुरू कर देगा वलसाड में बन रहा है वलसाड वलसाड आपने सुना गुजरात में तो वलसाड के कुछ जैन समाज के लोग इकठे हुए उन्होंने दिल दिखाया और दान दे दिया जितना चाहिए था मने हॉस्पिटल बनाने के लिए आप जानते हैं आसान नहीं है और कैंसर हॉस्पिटल के लिए तो थोड़ा मुश्किल है तो उन्होंने भरपूर दान दे दिया जगे भी दे दी तो हॉस्पिटल बनके तयार हो गया 11 फरवरी से काम शुरू हो जाएगा जो वेग्यानिक गोमूतर पर काम कर रहे थे पिछले 6-7 साल से वो सब इकठे होके वलसाड में बैठेंगे और सिर्फ कैंसर पे काम करेंगे क्योंकि बाकी काम तो करके देख चुके हैं वो सब में अच्छा है हर बीमारी में काम आ रहा है कैंसर में करेंगे और हर तरह के कैंसर में करेंगे गरबाशे के कैंसर में करेंगे रक्त कैंसर में करेंगे ब्रेन ट्यूमर जो कैंसर में कनवर्ट होता है उसमें करेंगे और शायद हमें लगता है एक डेड़ साल के बाद मैं दुबारा आपको मिलूंगा तो इस पर बहुत विस्तार से बात करूंगा कि कैंसर में क्या रिजल्ट है तीन तरह के कैंसर के रिजल्ट तो अभी बता सकता हूं गले का, आहरनली का और पेट का ये तो बहुत अच्छे से ठीक हो रहा है लेकिन बागी कैंसर में भी इसका कोई असर है आपने Cancer के बारे में जितना कुछ सुना है उसमें से एक बात में कहूँ कि आधुनिक विग्यान ये कहता है कि शरीर को Cancer तबी होता है जब शरीर में एक Chemical कम होता है उस Chemical का नाम है Curcumin ये आज के विग्यानिकों ने Research करके निकाला है करक्युमिन नाम का एक केमिकल है, ये कम हैं तो जरूर तो खतम होगा आदमे, कैंसर आएगा और खतम होगा, और इस केमिकल की कमी से जो कोशिकाएं होती हैं वो अनकंट्रोल्ड होती है, उनके उपर कंट्रोल नहीं रहता, तो ये एक दूसरे के साथ मिलकर एक जूत जयसा ब सारे वैग्यानिक इसमें लगे हुए अब सहयोग की बात देखिए कि जिस करक्यूमिन की बात आज के वैग्यानिक कर रहे है वो करक्यूमिन भरपूर मात्रा में गोमूत्र में है भरपूर मात्रा में और एकदम डाइजेस्टिबल फॉर्म में है डाइजेस्टिबल माने तुरंद पियो और असर करे ऐसा देर नहीं लगे ये कुछ ऐसा संयोग है प्रकरती का वेग्यानी कह रहे हैं कि ये तत्तु कम होता है तब ही कैंसर होता है अब यही तत्तु काय के मूत्र में है तो हजारों साल पहले बागवट की कही हुई बात अब सिद्ध हो जायेगी साल भर में तो सम मान लेगे अब तक जितने रिसर्चेज हुए हैं गो मूत्र पर इन पर भारत सरकार के सामने रिपोर्ट्स पेश की गई बारत सरकार की जानते हैं एक काउंसिल है जिसका नाम है MCI, Medical Council of India इनके पास सब कुछ जाता है सबसे पहले तो वो सब गया, तो MCI वालोंने नाक चड़ही बहुत यह क्या आप ले आए गोमूत्र, ऐसा बात करते हैं क्या ले आए गोमूत्र, मने उनको लगता है कि यह तो बेकार की चीज़ है गोमूत्र अब उनका कुतर्क क्या है वो जरा देखो, कुतर्क, तर्क है तो चलो अच्छा है हम उनसे संबाद कर सकते हैं समझा से, कुतर्क करते हैं कहते हैं जी ये गोमूत्र इतना ही अच्छा होता तो गाय छोड़ती क्यों इसको शरीर से? जब हमारा जगड़ा हुआ ना MCI वालों से आधुनिक डॉक्टरों से और उन्होंने ये कुतर करना शुरू किया कि क्या फाल तू बात करते हैं गोमूत्र इसमें कुछ है क्या? और आपको ठीक करते रहते हैं उनके बहुत सारे काड़े बहुत सारी दवाएं गोमूत्र में बनाते हैं आपको नहीं बताते ही ये अलग बात है क्योंकि हर वेद्ध मुझे यही कहता है बता दो तो नाक चड़ जाती है सबकी नाक चड़े तो थोड़ा रिजिस्टेंस आ पुरानी एक बात याद आई मेरी दादी मां हमेशा मुझे कहा करती थी वो कभी स्कूल में नहीं गई कॉलेज में नहीं गई लेकिन ग्यान बहुत था उसको हमारे देश में ऐसा ही है जो स्कूल कॉलेज में नहीं गई वो सब ग्यानी हैं ये मेरा पंद्रे साल का सो प्रत आधिश्चब तजुर्वे का हिस्सा है, इसमें कोई कमी नहीं है जो इस्कूल नहीं गए, कॉलेज नहीं गए, बहुत ग्यानी है उनके पास नॉलेज बहुत है, फंक्षयनल नॉलेज जिसको हम कहते हैं अपरेटिव और फंक्शनल नॉलेज उनको जबरजस्त है और वो इतनी ग्यान की बातें कई बार कर जाते हैं कि हमारा सिर्ग घूम जाता है एक बार मैं आपको ये छे पक है लेकिन मैं जोड़ देता हूँ मैं एक बार पटना रेलवे स्टेशन पर उतरा बहुत बार जाता रहता हूँ गूमता रहता हूँ तो रात के ढ़ाई बचे थे अब ट्रेन से उतर गया सामान थोड़ा जादा था मेरे पास एक ही सामाने किताब है मेरे कपड़े तो दोई तीन है बस किताब है तो उठाए गठर अब कैसे उठाएं तो कुली चाहिए भई तो ढूड़ना शुरू किया तो एक ही कुली दिखाई दिया मैंने का भाई जरा ले चलो बाहर तक उसने का साम थोड़ी देर रुख जाओ मेरा कुछ जगड़ा है किस से जगड़ा है थोड़ी देर रुख जाओ फिर मैं ले जाओंगा तो मैं खड़ा हो गया दोनों की बात सुनने लगा पती और पत्नी बात कर रहे थे उसकी पत्नी कहीं गाओं से आही हुई थी कोई मामला था मुझे ज़्यादा उनकी भाशा समझ में नहीं आ रही थी क्योंकि वो जो है न इस्थानी भाशा बोलते है और मैं थोड़ा मूरख आदमी हूँ मुझको कम समझती तो मैं सुन जरूर रहा था जगड़ा चल रहा था अंत में कुछ फैसला हुआ और फैसला हुआ फिर उसने का चलो अब आपका सामन लेता हूँ तो मैंने जिग्या साथ पूछ लिया भई बात क्या थी तो उसने का कुछ नहीं मैंने का बता दो भाई उसने का मेरे घर की बात है आपको क्या बता हूँ तो फिर भी मैंने का बता दो तो उसने का बात इतनी सी थी कि मेरी पत्नी कुछ कह रही थी मैं मान नहीं रहा था फिर मैंने का क्या हुआ उसने का अब मैंने मान लिया मैंने का क्यों मान लिया अब देखो उसने जो आगे बोला तो मैं तो दंग रह गया मुझे लगा कि मैं इसके पाउं छोलू यह इतना महानादमी है, कुली है वो कहता है, जी इस्तरी जो होती है ना इस्तरी, वो खूंटा होती है खूंटा, खूंटा समझते हैं हिंदी का शब्द है, खूंटा खूंटा, जिससे हम गाय बानते हैं बेल बानते हैं, वो कहते हैं, इस्तरी से पूरा घर बना रहता है यह खूंटा उखड गया तो घर मैंने कहा कि भाई इसने कहीं युनिवर्सिटी में गया नहीं कोई डिग्री इसके पास है नहीं इतने यान की बात इसने कैसे कही तुम मैं तुम कहां रहते हो तो उसने बता है वहां रहता हूं कंकडबाग कोई जगे बताई थी वहां रहता हूं जोपड़ी में रहता हूं फिर मैंने का ठीक है जोपड़ी में रहता हूं वो अलग बात है तुम्हारे मित्र यार कौन है तो उसने का मेरी जैसे हैं कोई कुली है कोई कोई पत्थर तोड़ता है कोई कुछ करता है हम सब रात को बैठते हैं और यही चर्चाहें करते हैं मैंने का बड़े ग्यान की बात है यह तो कोई फिलोसफर इस बात को पाने में दस साल लगाएगा डबल पिएजडी करना पढ़ जाएगा उसको ट्रिपल पिएजडी और उ तो बागवट्टी जी ने कह दिया उसके बाद बहुत सारे वैद्यों ने अंजाने में यह किया कि बागवट्टी जी कह गए है इसलिए गो मूत्र में घिसके दो तो ज़्यादा लाब करती है पानी में घिसके दो तो कम लाब करती है ऐसे ऐसे तो मैंने उन वैग्यानिको से जगड़ा ले लिया इसी आधार पर कि ये बोला है हजारों साल किया है ये अलग बात है कि रिपोर्ट्स नहीं रखी उन्होंने तो ठीक है हम निकाल के देंगे आपको तो उनका एक ही कुतरक था कि जी मूतर इतना अच्छा होता तो गाय क्यों छोड़ती इसको आपका मूतर अगर इतना अच्छा होता तो आप क्यों छोड़ते इसको फिर बात में मुझे दादी की बात याद आई कि दादी ये कहती थी कि ये गाय नहीं है माता है माता है माता वो कभी भी हम कहते थे तो वो कहती थी गाय मत बोलो, गो माता, या तो माता बोलो, नहीं तो गो माता, गाय नहीं बोलने दिया कभी बे उसने, क्योंकि गाय बोलना वो कहती थी अपमान है उसका, तो गो माता है, अब माता जो होती है, हर जरूरी चीज बच्चे के लिए छोड़ती है, यह आप सब बच्चा उत्पन हुआ तो उसको सबसे ज़ादा जरूरी है दूद तो मा दूद छोड़ना शुरू कर देती है बच्चे होने के पहले तक नहीं है वो बच्चा होने के बाद ही है तो माता के बारे में ये कहा जाता है मा की परिभाशा इस देश में है कि हर जरूरी चीज जो उसके बच्चे को चाहिए वो छोड़ती है तो मुझे लगा गाए भी माता है तो ये बहुत जरूरी चीज है शायद हमारे लिए मूत्र तो ये हमारे लिए शायद छोड़ती है हम मूर्ख हैं कि उसको एकठा नहीं करते, बेकार जाने देते हैं तो वैग्यानिकों को मैंने का हमारे आँ तो ये कहा जाता है कि ये गाए नहीं है माता है तो माह कुछ जरूरी चीज हमारे लिए छोड़ती है शायद ये जरूरी हो तो उनका अच्छा ठीक है अब आप बहुत जोर दे रहे हो और हमने कही तरह का प्रेशर डलवाया था उनके उपर तो चलो करके देख लेते हैं फिर MSK और MSI के वेग्यानिकों ने काम किया और काम करने के बाद आठ महीने के बाद वो कहते हैं बात आपकी बिलकुल सही है ये गोमूतर हमारे लिए ही गाये छोड़ती हे हमारे लिए ही छोड़ती है हमको bc विमारिया हैं जो इससे ठीक होती है तो आप अपने जीवन में गाये के प्रती देखने का थोड़ा नजरिया बदल दो अब तक आप गाय को दूद के लिए देखते थे अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ मूत्र के लिए देखो दूद तो बोनस है मूत्र उसकी जिन्दगी की आखरी दिन तक मिलने वाली और शदी है दूद तो थोड़े दिन मिलेगा आप जानती हैं गाय थोड़े दिन दूद देती है जैसे मा थोड़े दिन दूद दे सकती है वैसे गाय भी थोड़े दिन दे सकती है हमेशा नहीं दे सकती थोड़े दिन के बाद दूद बंद हो जाता है लेकिन मूत्र जीवन के आखरी दिन तक देती है और उस मूत्र से हमने करके देख लिया वेग्यानिकों ने मान लिया कि 48 बीमारियां तो जड़ से ठीक हो जाती है ये बीमारियां क्या-क्या है फिर से सुना देता हूँ जोडों के दर्द सब तरह के किसी भी इस तरके जोडों के दर्द पित्त की बीमारियां किसी भी तरह की, कफ की बीमारियां किसी भी तरह की, गोमूत्र से ठीक होती है आप बोलेंगे इसको लेना कैसे चाहिए, बागवट जी ने इसका तरीका ये बताया है कि गोमूत्र लेना हो तो उसका सबसे अच्छा समय है सबेरे का सबेरे का समय बताया है अच्छा है सबेरे गोमूत्र लेना चाहिए कितना लेना चाहिए तो ये मात्रा बागवट जी बोल कर गए कि जो बहुत ज़्यादा बीमार है बहुत बीमार है उनको एक दिन में 100 ग्राम 100 ग्राम नहीं कहा है लेकिन जो मात्रा दी है वो ग्राम के बराबर है और 100 ग्राम बोल रहा हूं ताकि समझ में आए नहीं तो उनकी मात्रा बोल दी तो समझ में नहीं आएगी लेकिन वो लगबग 100 ग्राम तो जो बहुत बीमार है उनको 100 ग्राम 100 मिलिलीटर 100 मिलिलीटर मने एक कप जो चाय का है ना उसमें डेड़ सो एमल चाय आती है 150 मिले लेटर तो उसका पाउ कप मान लो ये बीमार बहुत बीमार बहुत बीमार लोगों के लिए और वो कहते हैं कि इसको आदा आदा करके लो तो और अच्छा है तो आदा एक बार ले लिया आदा दूसरी बार ले लिया और जिस समय लेए पेट खाली रहे तो नाश्टे के पहले अब पेट खाली दो समय रहता है दिन में एक तो सुबह सुबह और दूसरा जब भोजन के बाद आप चार घंटे निकल जाए ना तो पेट लगबग खाली हो जाता है तो शाम को ले सकते हैं बीमार लोगों और जो बीमार कम है या स्वस्थ हैं निरोगी हैं और लेना चाहते हैं उनको एक ही बार तो पचास मिली लीटर की मातरा उन्होंने बताई है उसके लिए स्वस्थ कम बीमार 50 ml, 50 ml माने, एक कप का तिहाई हिस्सा, वन थर्ड, तो ये आप ले सकते हैं अब जिस गाय का मूत्र आप ले रहे हैं, उसके बारे में एक छोटी जानकारी उन्होंने जोड़ी उसमें वो ये कहते हैं सूत्र में कि गाय जो मूत्र पीने लायक माने अवशदी के रूप में देती है, वो गाय को पैदल चलना बहुत आवश्चक है माने वो चले दिन में, घूमें, टहले, बांधी हुई गाय जिसको आप चलने ही मत दो, घर में ही बंधी रहे उसके मूत्र के बारे में बागबटी जी कहते हैं कि वो उपयोगी नहीं है, उपयोगी नहीं अब हमने क्या देखा, कि ये जो जर्सी गाय है न जर्सी, होलिस्टियन, फ्रीजियन, ये बंधी हुई गाय है आप इसको छोड़ भी दो तो जाती नहीं है, बद्ध से बैढ़ जाती है, खड़ा करो फिर बैढ़ जाई फिर खड़ा करो, खड़ी भी नहीं होती ज़्यादा देर बैठी रहेगी चलना तो उसके लिए इतना भारी है कि जब वो चलेगी तो ऐसी कराह निकलती है उसके मुह से तो ये बंदी हुई गाय है बागवटी जी कहते हैं बंदी हुई गाय का मूत्र अच्छा नहीं है तो हमने जर्सी का निकाल के देखा वो सच में अच्छा नहीं जर्सी गाय के मूत्र में तीन ही घटक है और देशी गाय के मूत्र में अठारे घटक है जो कुछ मिट्टी में है वो गाय के मूत्र में है अच्छा फिर मुझे बच्पन की एक बात याद आई मेरी दादी मा ने कहा कि गाय के शरीर में 33 करोड दे होता है अब बात सुन ली बैठ गई मन में explanation में पूछता था अपने आप से कि ये कैसे हो सकता 33 करोड दे होता 33 करोड दे होता तो हमारे यहाँ एक शब्द है कोटी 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 है ना कोटी कोटी का एक अर्थ होता है करोड और कोटी का एक अर्थ होता है प्रकार संस्कृत शब्द है कोटी कोटी का एक अर्थ है करोड 10 करोड 20 करोड 50 करोड जो गिंती में आप गिन कोटी का दूसरा अर्थ है प्रकार तो शायद यहाँ पर जो अर्थ है वो प्रकार वाला है 33 प्रकार के देवता 33 करोड नहीं क्योंकि जिस समय बागवट जी ने लिखा था उस समय हिंदुस्तान की आबादी 20 करोड से कम रही होगी तो 33 करोड देवता कैसे हो सकते हैं जब कुल मनुष्यों की संक्या इतनी कम है तो शायद वो प्रकार वाला है और आजकल बहुत लोग खिल्ली उडाते हैं न हिंदु धर्म की ये ईसाई लोग और मुसल्मान लोग जो खिल्ली उडाते हैं वो इसी पर आ जाते हैं क्या बात करते हो 33 करोड देवता हैं तुमारे हैं हमारे हैं तो एक ही देवता है और देवता तो एक ही होता है तो वो शायद 33 प्रकार के देवता हैं ऐसा है अब मैंने एक बार पुराने शास्त्रों से गाय का एक चित्र निकला हुआ देखा तो देवताओं का बना हुआ था कि गाय के शरीर में कौन कहा है जैसे गाय के मूत्र में धनवंतरी देवता है गाय के गोबर में लक्षमी जी का निवास है एक संस्कृत सूत्र है गोमय वसति लक्षमी गाय के गोबर में लक्षमी है गोमूतर में धनवंतरी है गाई के गले में शंकर जी हैं ऐसे ऐसे करके हैं अब मैंने का करके देखो भाई हैं तो करके देख लो तो पहली बात तो समझ में तुरंतागी कि गोव मूत्र से इतने रोग ठीक हो रहे हैं और धन्वंतरी तो आरोग्य के लिए ही उत्पन हुए थे तो मूत्र में धन्वंतरी तो हैं पक्का गोवर में लक्ष्मी है क्या तो हम लोग 6-7 साल से ये प्रयोग कर रहे हैं और अब जाके हम ये कह सकते हैं कि सच में महा लक्ष्मी है गोवर में लक्ष्मी नहीं महा लक्ष्मी क्योंकि हमने गोबर का उपयोग किया खेतों में यूरिया डियेपी बन करा दिया भारत में हमारा जो अभयान है न हिंद स्वराज अभयान आजदी बचावांदुलन इसके करीब करीब कारिकरता पूरे देश में अठारे बीस हजार ऐसे हैं जो गोबर से ही खेती करते यूरिया का एक दाना नहीं डालते डियेपी नहीं डालते गोबर ही डालते जब जरूरत पढ़े गाय का गोबर डाते और उनकी खेती पहले से इतनी अच्छी है कि उत्पादन उनका दो से तीन गुना बढ़ गया पहले हमारा कोई कारिकरता कपास करता था तो यूरिया डियेपी से एक एकड में दो ड़ाई कुंटल अब गोबर डाल के करता है तो साथ कुंटल कपास पहले हमारा एक कारिकरता गेहू करता था तो यूरिया डियेपी से एक एकड में 12 कुंटल गेहूं अब गोबर से गेहूं करता है तो 24-25 कुंटल गेहूं उसी एक एकड धान करते थे चावल करते थे तो यूरिया डियेपी से आता था मुश्किल से 15-17 कुंटल धान चावल उसमें भी कम होता था अब हम धान करते हैं तो 30 कुंटल तक आता है उसी गोबर से बाजरे में किया मक्के में किया गन्ने में तो इतना अद्बुत परिणाम है कि यूरिया डियेपी का गन्ना करो तो गन्ना जादा से जादा 8 फिट उचा होता है गोबर से गन्ना करो तो 14 फिट तक उचाई जाती है गन्ने में यूरिय DAP से recovery 8% है गोबर से recovery 14-15% है और जो गोबर से गन्ना करें और उसका गुड़ बनाएं रस से गुड़ बनाएं तो वो गुड़ का अंतर राश्वी बजार में भाव 70 रुपई किलो है और आप 15 रुपई किलो खरीदने में परिशान है क्योंकि international market में लोग कहते हैं कि जी गोबर का गन्ना और उसका रस और गुड़ मिलता नहीं किसी देश में भारत में ही संभव है क्योंकि देशी गाए ही भारत में और किसी के पास देशी गाए है नहीं तो गोबर में लक्षमी है क्योंकि आप उत्पादन बढ़ाएंगे बाजार में बेचेंगे लक्षमी आएगी तो गो में वसति लक्षमी गो मूत्रे धन्वंतरी सूत्र कुछ ऐसा है कि मूत्र में धन्वंतरी गोबर में लक्षमी अब ये गोबर पर experiment करते करते हम यहां तक आये हैं कि गाय के गोबर में से gas निकलती है यह gas से आप अपने घर का चूला तो जलाई सकते हैं यह तो पुरानी बात है अभी आज की बात जो है वो यह कि गाय के गोबर से निकली हुई gas से गाड़ी चला सकते है गाड़ी माने टाटा सूमो टाटा इंडिका टाटा सियरा टाटा की वो सफारी यह सब चलती है बहुत आराम से चलते है गोबर गैस है न उसको सिलिंडर में भरो और वो सिलिंडर गाड़ी में लगा दो तो बिना इंजन बदले और कोई तकलिफ किए वो ही गाड़ी दोड़ती है दिल्ली में IIT है कभी भी आप वहाँ चले जाएए IIT केंपस की सब गाड़ियां गोबर गैस से ही चलती है और इस आधार पर सुप्रीम कोट में एक केस का अभी फैसला हुआ है हमारे देश का अदालत अब तक कहती थी कि गाए दूद न थे तो बेकार है काट दो अब सुप्रीम कोट ने अपना फैसला बदल दिया वो कहते हैं ये दूद नहीं दे तो भी उतनी ही उप्योगी है क्योंकि गोबर दे रही है और मूत्र दे रही है कोट ने अपना जज्जमेंट बदला ये भारत के इतिहास में पहली बार हुआ सुप्रीम कोट ने अपना पुराना जज्जमेंट बदला ये एक्सपेरिमेंट होने के बाद अब थोड़े दिन में हमारी तो एक योजना है आप अगर मदद करेंगे तो हम जरूर करेंगे इस योजना को गाओं गाओं जहां भी गाय है वहाँ गोबर है गोबर है तो हम क्या करने वाले हैं गोबर गैस प्लांट छोटे छोटे हर जग है गैस निकालो और सिलिंडर में भरो कमप्रशर की मदद से आप जानते हैं कोई भी गैस सिलिंडर में भरी जा सकती है तो compressor की मदद से gas cylinder में भरो और cylinder खुद भी इस्तेमाल करो दूसरों को भी दो ये LPG का चक्कर खतम करो क्योंकि LPG आयातित है माने imported है दूसरे देश के सामने हम भिकारी बनके खड़े हैं जी दे दो इरान से मांग रहे हैं इराक से मांग रहे हैं इरान आँखे दिखारा नहीं देते देंगे तो इस की मत पे देंगे गरज है तो ले लो नहीं तो मत लो तो हमारी सरकार भीगी बिल्ली बनी हुई उनके सामने रिरी आती है ये चक्कर अभी खतम करना हमको तो डीजल पेट्रोली खतम करना इस पेश में जलालो घर के सब काम गोबर गैस से हो सकते हैं और गोबर गैस की बनाई हुई रोटी का स्वाद आपके LPG की रोटी के स्वाद से कई गुना अच्छा है करके देख लीज़े आँ तो हमारी भविश की योजना है कि हम इस अभियान में आगे ये करने जा रहे है गाउं गाउं के कारी करताओं को प्रसिक्षन देके कैसे गोबर गैस बनाई जाए कैसे प्लन्ट लगाया जाए कैसे उसको निकाला जाए गैस को कैसे सिलिंडर में भरा जाए जिस दिन ये काम बड़े पहमाने पर चल पड़ा, हिंदुस्तान को डीजल पेट्रोल एक बूंद खर्च करने की जरूरत नहीं, गाय से ही देश चलेगा, तो समझ में आएगा कि इसमें महालक्षमी हैं गाय के गोबर, लक्षमी नहीं महालक्षमी, भारत में सत्रे करोड गा गाय है, तो एक दिन का उनका गोबर है, 170 करोड किलो, लेकिन सारे देश के डीजल की खर्चा, और पेट्रोल का खर्चा, और LPG का खर्चा, ये पूरा अगर हम कवर करना चाहें, तो गाय चाहिए 34 करोड, हम आदे का तो कर सकते हैं, आज जितनी गाय है, 34 करोड, अब ये 34 क करोड गाय कहां से आएगी, ये तभी आएगी जब कटना बंद हो, आप अगर इसका संरक्षन करें, गाय का कटना इसका बंद करा दें, तो गाय की संख्या अपने आप 34 करोड हो जाएगी, क्योंकि भारत की जो गाय है, देशी गाय, वो 20 साल जीवित रहती है, और 20 साल में कम से कम सत्रे बार मा बन सकती है वो, भारत की गाय, और ये जो जरसी है ना, इसकी उमर ही नहीं है, ये ज़्यादा से ज़्यादा आट से नौ साल जीवित रहती है, और आट से नौ साल में पांच-छे बारी मा बनती है, और भारत की जो देशी गाय है, इसके बारे में अवट जी कहते हैं कि इसके जैसी दूसरी चीज कोई भगवान ने नहीं बनाई ये देशी गाये है माँ बनेगी बच्छडा आएगा बच्छडी आएगी तो गाये बच्छडा आएगा तो बैल बनेगा और देशी गाये का बच्छडा ही बैल बनता है ये जरसी वाला नहीं बनता क्योंकि देशी गाय के शरीर पर कंधा है तो कंधा चाहिए ना बच्छडे को बैल बनने के लिए तो वो तबी संभव है इसलिए देशी गाय का संरक्षण करना बहुत जरूरी है आप बोलेगे जी संरक्षण कैसे हो बागवट जी कहते हैं कि भारत को भगवान की सबस अच्छी देन है वो ये गाय है जिसको हम देशी गाय कहते हैं इसकी हमेशा सेवा करो तो ये संरक्षित हो शायद इसलिए हमारे बुज़गोर ने का गाय की सेवा करो तो मोक्ष मिलेगा ते-تीस प्रकार के देवता खुश रहेंगे और मैंने करके देखा ये देशी गाय आप घर में रखो उसकी सेवा करो सवेरे सवेरे सो के उठो बस गाये को देखो कुछ मत करो बैठ जाओ देखो उसको सामे और आपके शरीर में इतनी खुशी और आनंद पैदा होगा उसका चेहरा देखने मात्र से करके देख लो इसको मैं अभी एक एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ डिप्रेशन के कुछ मरीजों को मैंने एकठा किया है एक गोशाला में डिप्रेशन के मरीजों को एकठा किया है कोई दवा नहीं देते वो कहते हैं जी गाये के सामने बैठो बस और देखो उसको देखो उसकी आँखें देखो आँखों में जितनी सुन्दरता है देशी गाए की कहीं नहीं मिले गया और जो आप गाए पहचान सकते हैं भारत में एक गाए है किलारी गाए कहते हैं उसको एकदम गुलाबी आँखें सुर्ख गुलाबी आँखें उसकी आँखें देख लिया आपने तो डिप्रेशन और अवसाद आपका खतम हो जाए इतना आनंद मिलता है गाय को देखने से तो गाय देखने मातर से अगर आनंद की प्राप्ति हो रही है तो ये उसकी सबसे बड़ी विशेष्टा है मूतर से तो बीमारिया ठीक होई रही है गोबर से तो बहुत कुछ होई रहा है अपने देश में उसकी आँखें देखने मातर से खुशी पैदा होती है और उसी गाय के साथ एक भैस को देख लो बरवर में एक गाय खड़ी कर लो एक भैस कर लो आप तो ना हो तो डिप्रेशन हो जाएगा भैस का चहरा देखते ही मन में जो पैदा होता है न वो वामिटिंग सेंसेशन जैसा है और गाय का चहरा देखते ही खुशी तब मुझे ये सब बातें समझ में आई कि हमारे पूरवज, पुर्खे, गाय के लिए कितने प्रेमी और कितना उसको बचाने के लिए लगे रहे और आप जानते हैं कि इस हिंदुस्तान की आजादी की लड़ाई गाय सो शुरू हुई जो 1857 में मंगल पांडे ने गाय की चर्वी के कारतूस की बात सुनी नहीं होती तो गोली मारी नहीं होती तो क्रांती शुरू नहीं होती और महात्मा गांदी जो इस आजादी के आंदोलन के सबसे बड़े नेता थे वो ये कहते थे मेरा शरीर काट दो गाय को मत काटो और एक जगे तो गांदी जी ने अंग्रेजों को कड़क भाशा में कहा कि तुम भारत को गुलाम रखना चाहते हो रखो गाय काटना बंद कर दो मैं आंदोलन वापस ले लोगा वो कहते हैं गाय बच गई तो आजादी तो आई जाएगे एक बार गांदी जी को एक अंग्रेज पत्रकार ने पूछा कि आपको आजादी और गाय दोनों में से क्या चाहिए तो कहते हैं गाय बचा दो आजादी तो आई जाएगे गांदी जी जैसे आदमी को इतना लगता था और गाय के बारे में इतनी सारी अच्छी बाते कहते हुए एक खराब बात कह दूँ कि यही गाय सबसे ज़्यादा कट रही है और आप जिस राज्य में रहते हैं वहाँ सबसे ज़्यादा कट रही है तमिल नाडू और केरल एक साल में साड़े चार करोड गाय कट जाती है इस तमिलनड केरल में उससे भी बड़े कतल खाने हैं जहां एक दिन में सत्रे अठारे हजार गाय कट जाती है तो जो गाय इतनी उपयोगी है वो कट रही है इसको कटना बंद कराना ही पड़ेगा अगर हिंदुस्तान को डीजल पेट्रोल के दुश्चक्र से निकालना है मैं आपको एक कैलकुलेशन बताता हूँ एलपीजी गैस का सिलिंडर आप कितने में खरीदते हैं तीन सो रुपय में हाँ गाय गैस का सिलिंडर मने गोबर गैस का सिलिंडर उतना ही बड़ा जो एलपीजी का है आप अगर गोबर गैस का खरीदो तो सरसट रुपय में मिलेग आप एक लीटर पेट्रोल में कितनी काड़ी चलाते हैं एक लीटर पेट्रोल में 20 किलो मीटर है ना नहीं नहीं बीस मान लो अच्छी से अच्छी गाड़ी एक लीटर पेट्रोल में अच्छी से 20 किलो मीटर एक किलो गोबर गैस में वही गाड़ी 33 किलो मीटर चलती है एक किलो गोबर गैस में वही गाड़ी 33 किलो मीटर और आप जब खर्चा निकालते हैं न गाड़ी चलाने का पर किलो मीटर खर्चा तो डीजल का खर्चा साइद 4.5 के आसपास आता है पेट्रूल का खर्चा 6.5 रुपए आता है गाय के गोबर से पर किलोमीटर गाड़ी चलाने का खर्चा एक रुपए 15 पैसे आता है तो सस्ता भी पड़ेगा हमारे यहां आसानी से उपलब्द है क्योंकि गायें उपलब्द है और पूरे देश को डीजल पेट्रोल का साल का खर्चा भी 2,8,000 करोड का हो चुका है सरकार इसी से सबसे ज़्यादा परिशान है यह पूरा खर्चा बच सकेगा और 2,8,000 करोड में तो 34 करोड गाये आराम से पाल सकेगे तो गाये बचाने का काम करना है वो इसलिए कि बागबटी जी बोल कर गए है कि यह सबसे सुन्दर वस्तू या चीज या प्राणी बनाया इस देश में बगवान में और मैं ऐसा मानता हूँ कि थोड़ा इसको संशोधन कर सकते हैं प्राणी नहीं, प्राण है यह देश का और हम यह कहते हैं ना जानवर जानवर नहीं, जान है इस देश के भारत को, अगर भारत की जान है तो यह गाय है भारत की प्राण है तो यह गाय है यह है तो हम है कई बार मैंने लोगों को यह कहते सुना है हम गाय पालते हैं उनको हाथ जोड़कर कहता हूँ कि आप गाय नहीं पालते गाय आपको पालती है ये एहंकार मत करिये अपने मन में कि हम गाय पालते है आपके मन में विनम्रता आनी चाहिए कि गाय हमें पालती है आप क्या पालेंगे जी? वो तो भगवान की है आपकी हैसियत में उसको पालने की वो तो भगवान की कोई क्रपा हो गई आपके उपर जो आपको दे दी उसने तो ये क्रपा आप सब पर हो तो इसके लिए कुछ प्रयास करें आप बोलेंगे जी क्या करें सबसे पहला प्रयास की गाय का कतल रुके गाय का कतल रुखने में आप कहेंगे जी हम क्या कर सकते हैं आप बहुत बड़ा काम कर सकते हैं ये कि आप अपने जीवन में एक संकल्प ले लो कि जी दूद पिएंगे तो गाय काई पिएंगे मुझे बाबुजी तीन चार दिन से एक जानकारी दे रहे है एक राधाकृष्ण बजाज जी उनके हाँ आया करते थे राधाकृष्ण बजाज का नाम शायद आपने सुना हो बहुत बड़े गांदिवादी नेता रहे बिनोवा जी के साथ रहे और आज़ादी के आंदोलन से इस देश को समालने और समारने में लगे रहे उन्होंने संकल्प ले रखा था जी दूद पिऊंगा तो गाय का ही तो ये बाबुजी बताते हैं कि इनके घर आते थे तो गाय का ही दूद पीते अब मैं सोचता हूं कि राधाकृष्ण बजाज जैसा संकल्प सब ले ले कि जी दूद पिएंगे तो गाय का ही पिएंगे, पिएंगे नहीं भेस का, पिएंगे नहीं डेरी का, गाय का ही पिएंगे, तो आप जितने लोग यहां बैठे हैं, अगर आपने यह संकल्प ले लिया कि रोज गाय का ही दूद पिएंगे, तो इसी चिन्नई में गाय पालने वालों की लाइन लग जाएगी आप देखना क्योंकि मैं बार बार कह रहा हूं आज का मार्केट कंजूमर मार्केट है बायर्स मार्केट है आज की दुनिया में खरीदने वाले का मार्केट है बेचने वाले का कुछ नहीं है जो डिमांड खड़ी करे तो सप्लाई आती है तो आप सोच लो जी गाय काई दूद पिएंगे तो गाय के दूद की सप्लाई आएगी कैसे आएगी कुछ लोग गाय खरीदेंगे कुछ गाय पालन करेंगे कुछ गोशालाइं खोलेंगी कुछ दूद डेरियां बनेंगी फिर आप बुलेंगे जी देशी गाय मिलेगी मिलेगी क्योंकि सत्रे करोड़ अभी है पूरी नहीं कट गई है सत्रे करोड़ अभी है तो मिल जाएगी और जितनी अच्छी गाय चाहिए उतनी अच्छी मिल जाएगी आप कहेंगे जी देशी गाय का दूद कम होता है ज्यादा दूद की गाय भी है कम दूद की गाय भगवान ने इस देश में बड़ा बैलेंस बनाया ये बहुत दिन में मेरे समझ में आया कि जो गाय दूद कम देती है उसके बच्छडे मजबूत बैल होते और जिसका दूद जादा है उसके बच्छडे कुछ कमजोर बैल होते हैं तो कम दूद देने वाली गाय बच्छडों के लिए है जादा दूद देने वाली गाय आपके लिए है गाय सबको ध्यान रखती है तो आप जादा दूद वाली भी गाय ले सकते हैं इस देश में ऐसी गाये है, आप चलो तो मैं दिखाओं, जो 65 लीटर दूद देती है, एक दिन के. 65 लीटर. आपको चाहिए तो एक लाख रुपई की है. महंगी नहीं है. पांच लाख की गाड़ी खारीद लेते हैं आप, दस लाग की गाड़ी खरीद लेते हैं एक लाग की गाई क्या मेंगी है और वो गाई अगर आ गई तो आप देखके दंग रह जाएंगे क्योंकि मैंने वो हर्याना में देखी है पंजाब में देखी है 65 लीटर दूद है एक आदमी निकाल नहीं पाता तीन लगते हैं निकालने हैं क्योंकि कितना निकालेगा और मैंने देखा हर्याना में जो लोग रखते हैं ना उनके घर में तीन लोग उसका दूद दूदे हैं और इतनी सीधी इतनी सीधी है वो कि बच्चा भी चाहे तो उसका दूद दूदने बैठ जाये, नहीं लाथ मारती न सींग मारती है दूद बहुत है खाना भी थोड़ा अच्छा है उसका क्योंकि दूद इतना अच्छा है तो खाना भी अच्छा होगा उसको एक चीज बहुत पसंद ए जो आप खिलाएं तो गन्ना होता है न गन्ना उसके उपर का हिस्सा ये खिलाते जाओ दूद उसका बढ़ता ही रहता कम नहीं होता पहली बार माँ बनेगी दूसरी बार दूद बढ़ता ही जाता गन्ना खिलाते रो बस उसको सबसे आदा ऐसी भी गाय इस देश में है जो 65 लीटर दूद देती है और ऐसी भी गाय है जो एक लीटर दूद देती है वो आपके आसपास है लेकिन एक लीटर वाली भी तिरिसकार मत करो क्योंकि वो बच्छडे जो देगी वो बैल बनेंगे अच्छे तो बैल तो चाहिए हमें क्योंकि ट्रेक्टर से खेती ज़्यादा दिन कर नहीं पाएंगे जो डीजल 100 रुपई लीटर हुआ तो क्या चलाएगा ट्रेक्टर किसान तो बैल तो चलाने ही पड़ेगा इसलिए देशी गाय कम दूद वाली उसको आप तिरिशकार की द्रश्टी से मत देखो उसके बच्छडे मजबूत बैल है जो दूद ज़्यादा देती है उसके बच्छडे कुछ कमजोर होते है मैंने वो करके देखा कम दूद वाली गाय का बच्छडा बैल बनता है न तो 3 टन माने 3000 किलो माल आराम से 40 किलो मीटर तक बिना रुके लेके जाता है और जो ज़्यादा दूद देने वाली गाय है उसका बच्छडा 3 टन माल लेके जाएगा लेकिन 3 जगे रुकेगा रेस्क लेगा फिर चलेगा और जो कम दूद वाली गाय का बच्छडा है वो स्पीड बहुत तेज है उसकी दोडने में आप मुकाबला नहीं कर सकते घोड़े का उसके साथ और जो जादा दूद वाली गाय है उसका बच्छडा होता है बैल लेकिन दीरे दीरे चलता है तो हर एक चीज की अपनी अपनी विशेष्टा है इस देश में भगवान ने सब कुछ सोस समझ के बना तो आप दूद पीना शुरू करो गाय का तो गाय की डिमांड बढ़े तो फिर यहां गोशाला खुले या पहले से चल रही गोशाला सुधार हो फिर आप बोलेंगे जी रखेंगे कहां चिन्नई के आसपास इतनी जमीने हैं बहुत सारे गाओं हैं बहुत सारी जमीने हैं आप कहीं भी ले सकते हैं और ये विदेशी कमपनियां आ आ के चिन्नई के आसपास जमीने खरीद रही हैं तो आप क्यों नहीं खरीद सकते गाए के लिए। तो आप सम मिलकर मेरा तो ऐसा भावना है कि एक समीती बना लो या तो एक ट्रस्ट बना लो दो चार सो पांस सो हजार दो हजार गाए रख लो सम्हालना कैसे वो मेरे जैसे लोग आपको बताते रहेंगे और कोई भी गाए का वारिस हो सकता है दस दस हजार रुपए कठा करो कि गाए आपके नाम से वहां रहे गासचारा खिलाने वाला और उसकी साथ समाल करने वाले जितने लोग चाहिए कहीं न कहीं से मिल जाएंगे क्योंकि गाए पालन करने के लिए मन में जो भगती है ना वो बहुत लोगों में अभी भी भची हुई है ऐसे बिहार में, मैंने हजारओं लोग देखे हैं जो गाए पालन के लिए कहीं भी जाने को तयार है उत्तर प्रदेश में हैं तो वो आ जाएंगे, आपकी गायों को समालेंगे, उनको पुन्ने चाहिए, मोक्षो चाहिए, आपको दूद चाहिए, दोनों का मेल हो जाएगा, तो पालने वाले भी मिल जाएगे, गाय भी मिल जाएगी, बस आप तो संकल्प कर लो जी, कि हम तो करेंगे, अब आप मैंसे जो भी लोग दान वीर हैं, जो दान देते हैं, मैं कहता हूँ, गाय के लिए निकालो थोड़ा-थोड़ा, और गाय के लिए थोड़ा-थोड़ा निकाला, तो पूरी व्यवस्था बन जाएगी, मैं तो आपको मेरे छोटे से गाउं की जानकरी दे रहा हूँ, मैं बहुत चोटे से गाउं में रहता हूँ, उस गाउं के आसपास के 40 गाउं में 56 जार गाय है, हर दिन एक सवालाक लीटर दूद आता है, और जिसको चाहिए वो चला जाता है, फिर थोड़ा बच जाता है, तो उस दूद से बिस्किट बनाते हैं, गाय के दूद का बिस्किट, हमार भी मिलता है, वहां पर गाय के, दूद का, मक्षन भी मिलता है, मावा मिलता है, मावा मने खोवा, फिर उससे पेड़ा बना लेते हैं, वगर वगर, सब हो रहा है, और जो किसान ये गाय पाल रहा है, उनके पास जमीन नहीं हैं जादा, आप ध्यान दो इस बात, किसी के पा इतनी समझ में आई है, कि अब उन्होंने दूद देना बंद किया, वो कहते हैं, जी दूद नहीं देंगे, आपको घी चाहिए तो ले लो, घी दे देंगे आपको, शुद्ध गाय का, दूद नहीं देंगे, मैंने एक दिन पूछा भाया क्यों, तो उसने का, ये जो धम दे देते हैं, तो हमारे पास कुछ नहीं बचता, जो घी देंगे, तो मठा तो बचेगा कम से कम, देखो किती इंटेलिजेंसी, वो आदमी युनिवरसिटी में नहीं गया, एग्रो एकॉनोमिक्स उसने कभी नहीं पढ़ा, वो कह रहा है कि जो दूद दे दिया, तो मे सारे देश में कहते थे न, दूद बेचा नहीं जाता, ऐसा कहते न, पुराने लोग, दूद बेचना, पूत बेचने जैसा है, बच्चे को नहीं बेच सकते, तो दूद भी नहीं बेच सकते, तो वो शायद कहावत इसलिए बनी होगी, कि आप अगर दूद बेचते रहोग तो हमारे यहां मिलता है, लेकिन वोई घी बंबई जाता है, तो 500 रुपए किलो बिक जाता है, बैंगलोर चला जाये तो 600 रुपए किलो भाव है, जर्मनी चले जाये तो 4000 रुपए किलो तक भाव मिल जाता है, वोई घी का, 180 से लेके 4000 रुपए किलो तक का रेट है, गाय के देशी घीका जर्मनी वहां अमेरिका वगरा वगरा उनको भी चाहिए मिलता नहीं क्योंकि उनके पास देशी गाये नहीं जरसे तो मेरा मानना है गाये का आप थोड़ा पालन उसका संरक्षन संवर्धन शुरू कर दो गोशाला बनाने का काम अगर यहां हो जाए तो आपकी गोशाला को पैसे की तो जरूरत पड़ेगी नहीं दान के रूप में मैं आपको विनमरताप से कहता हूँ एक गाये जो दूद देती हो साल की कमाई उसकी दो लाक रोपए की है और खाने का खर्चा उसका बीस हजार रोपए का है तो बीस हजार का खाना खाएगी दो लाक क की इंकम है दूद के रूप में दही के रूप में घी के रूप में मक्खन के रूप में मूत्र के रूप में और गोबर के रूप में टोटल इंकम दो लाक की और जो बुड़ी हो गई दूद देना बंद करे तो भी साल की इंकम सवाला की है तो भी खर्चा बोई बीस हजा तो इंपुट कम है आउटपुट जादा है इसलिए गाए का बिजनिस भी आप करें दूद का गाए से मतलब दूद का दही का मक्षन का घी का गोबर का आप शुरू कर दो मैं आज बोल रहा हूं तीन साल बात सरकार बोलेगी इसी बात कि गोबर गैस प्लांट लगाओ जगे की बात वहां तक पहुँचती है और आप दूद पियोगे तो गाए बढ़ेगी मूत्र का उप्योग करो दवा के लिए तो भी गाए बढ़ेगी गोबर का उप्योग करो खेत में तो भी गाए बढ़ेगी ये तीन तरीके से गायों को आप बचा सकते हैं और इनकी संख्या लगातार बढ़ा सकते हैं यहाँ पर अपने निरंजन भाई है यह और इनकी पत्नी गाये के सेवा में लगे हुए आपको कभी गोवमूत्र की जरूरत हो तो इनसे ले लेना अब मैं पांच मिनट में खतम करता हूँ कि गोवमूत्र से और क्या क्या कर सकते हैं हाँ और क्या क्या बागबट्टी जी कहते हैं आँख के कोई भी रोग सभी रोग कफ के रोग हैं जो आँख में है जैसे मोतिया बिंद हुआ यह कफ का रोग है cataract जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं glucoma, glucoma एक रोग है ना काला पानी, काला रेटिनल detachment एक रोग है जिसका तो दुनिया में कुछ भी इलाजी नहीं है retinal detachment का operation भी नहीं है उसका, हो भी तो success नहीं है आप अमेरिका चले जाओ और किसी डॉक्टर को retinal detachment का तो कहेगा operation कर सकता हूँ, guarantee नहीं है vision आएगा के नहीं तो retinal detachment, glucoma, cataract और आँखों में छोटी मोटी बीमारियां बहुते हैं, आँखें लाल होना आँखों से पानी निकलना, आँखों में जलन होना तो छोटी-छोटी से लेकर सबसे खराब बीमारी retinal detachment ये सब गो मूत्र से ठीक होती है cure होती है, शब्द पे ध्यान देना control नहीं cure होती है, जड़ से खतम होती है, आप बुलेंगे तीन महीने में आप लगातार डाल के देख लीजे, नंबर बदल जाएगा और सवा डेड़ महीने में चश्मा उतर जाए glucoma, बिना operation ठीक होता है चार सवा चार महीने में cataract अगर आपको dissolve करना 6 सवा 6 महीने में ठीक हो जाता है retinal detachment को एक साल लगता है, लेकिन लगातार गोमूतर डालते रही है, एक एक बूंद बस इतना परियाबत है आँखों में, बच्चों के कान बह रहे हैं, कान, आप जानते हैं छोटे छोटे बच्चों के कान में मवाद निकलता है बस दो या तीन दिन एक एक बूंद कान में गोमूतर की डाल दीजे पूरा कान साफ हो जाएगा, मवाद निकलना बन बच्चों की नाक बहत बहती है, बार बार सरदी होती है, बार बार जुकाम होता है बागबट जी कहते हैं कि नाक बह रही हो सरदी बहुत हो, जुकाम बहुत हो तो गोमूतर तो नहीं कहा उन्होंने गोगरत कहा, गोगरत मने गाय का घी एक एक बूंद नाक में डाल दो बच्चों के, सरदी जुकाम ऐसे गायग होगा जैसे गधे के सिर से सींग गाय का घी अच्छा आपको नीद नहीं आती अच्छी नीद लेनी है बढ़िया नीद लेनी है डीप स्लीप लेनी है रात को एक एक बूंद गाय का घी नाक में डाल के सो जाओ बहुत गहरी नीद आएगे आपको खराटे बंद करने है बहुत लोगों को खराटे आते हैं रात को सोते समय सोने वाला तो नहीं जानता पड़ोसी जानता है कि क्या तकलिफ होती है तो जिनको भी खराटे बहुत आते हैं उनके लिए बहुत अच्छी दवा में बता के जा रहा हूँ गाय का घी एक एक मून नाक में डाल लो तीन दिन बाद चौथे दिन से खराटे बिलकुल बंद हो जाए इसमूथ एकदम आपकी नीद हो जाए तो गाय के घीका भी उप्योग है औशदी के रूप में गों मुतर का अब आता हूँ बाल जड़ते हैं बहुत बहुत सारी बहने शिकायत करती हैं बाल जड़ रहे तो गाय के दूद का दही बनाओ दही दही को तावे के बरतन में रख दो पांच-छे दिन रखा रहने दो फिर हरा हरा हो जाएगा फिर उस दही को बालों में लगाओ एक घंटे के बाद बाल धो दो शीका काई से शैंपू से नहीं शीका काई से हफते में चार बार कर सकते हैं और बाल तूटना एक ही हफते में बंद हो जाते हैं एक ही हफते कई बेहनों ने तो मुझे बता राजी भाई हमने तो एक ही बार किया था उतने में भी बंद हो गए अच्छा भविश्य में बाल ना तूटे अच्छे रहें, दुरुस्त रहें, तन दुरुस्त रहें तो महिने में एक बार या नहीं तो महिने में दो बार गाई के मूत्र से बाल दोलो बहुत अच्छा कंडीशनर है नैच्छल औरगैनिक कंडीशनर है गाई का मूत्र तो जैसे आप कंडीशनर यूज करते ना उसकी जगे गो मूत्र यूज कैसे करें गाई के मूत्र में थोड़ा पानी मिला दे ना और जैसे कंडीशनर यूज करते हैं वैसे कर ले ना और आगे बढ़ता हूँ, बच्चों की पसलियां बहुत तकलीफ की स्थिती में हो, बच्चों की, आप कई बार महसूस करते हैं न, उनको बलगम जमा हो गया, कफ जमा हो गया, तो ऐसे बच्चों को एक चमच गो मूत्र पिला दो, एक ही दिन के बाद वो सारा कफ उतर जाए के, ये सब में बहुत अच्छी दवा है, गो मूत्र उप्योग करो, गाये का मूत्र आदा कव, किड्नी फेलियर के सब केसे में आप उप्योग कर सकते हैं, जैसे पेशाब थोड़ा थोड़ा आता है, गो मूत्र पीना शुरू करो, खुल के आएगा, पेशाब में जलन होत हैं, फिर आपको कबजियत बहुत है, कबजियत, पेट साफ नहीं हो रहा है, तीन दिन गो मूत्र पीलो, आदा आदा कप, चौते दिन से एक दम पेट साफ होगा, एक दम पेट साफ हो, फिर आपके शरीर में बीसियों रोग हैं, वात के, कफ के, पित्त के, आप उसमें लोग अगर गो मूत्र पीए, पित्त ठीक करने के लिए, तो घी जादा खाएं, बस इतना ही निवेदन है उनका, बाकी बात और कफ वाले तो कुछ भी करें, तो बाल में उप्योगी, शरीर में, गो मूत्र की मालिश करो आप, तो आपकी तवचा पर जितने भी सफेद सफ अबे हैं ना सब चले जाएंगे, आँकों के नीचे डार्क सरकल है, रोज सुबह ऐसे ऐसे गो मूत्र लगा लिया करो, डार्क सरकल चले जाएंगे, खाज हो गई, खुजली हो गई, एक्जीमा हो गया, थोड़ा मालिश कर लो, सब खतम हो जाएंगे, तो ये गाय का मूत् गो मूत्र को ज्यादा आज के समय में लोगों ने उपयोग करने के लिए एक टेक्निक डवलप की है, कि प्योर गो मूत्र मिले तो वैसे सबसे अच्छा होता है, लेकिन क्या करते हैं, आज कल कि गो मूत्र को उबालते हैं, तो उसकी वाश्प बनती है, वाश्प को ठंडा करके अर्क बनता है, अर्क अर्क तो आप समझते हैं, तो गो मूत्र अर्क भी इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन मेरा कहना है कि प्योर मिले तो सबसे अच्छा, नहीं मिले तो अर्क ले सकते हैं, नहीं मिले तो, लेकिन अर्क जादा नहीं लेना, अर्क सुक्ष्म मात्रा में ही लेने के लिए बागवट्ट ने नियम दिया है वो ये कहते हैं कि अर्क अगर लेना है तो एक चम्मच परियापत है मूत्र पीना है तो आधा कप परियापत है अर्क लेना है तो एक चम्मच परियापत है तो अर्क भी ले सकते हैं अब बहुत लोग अर्क बना रहे हैं गोमूत्र का, आपको जो अच्छा लगे ले सकते हैं, ये निरंजन भाई भी बना रहे हैं, इनसे भी ले सकते हैं, ये यहीं पर इनकी गोशाला चलाते हैं, आप भी गोशाला बनाएं तो उसमें भी अर्क बन सकता हैं, और अर्क बाज हैं तो साल की इंकम एक करोड की आराम से हो जाएगी अर्क बेच के ही हो जाएगी अर्क के बाद जो बचता है ना जिसको हम कच्रा समझते हैं उससे साबुन बनता है साबुन और इतना अधुट है वो साबुन कि शरीर के त्वचा रुख खतम कर देता है आफिनाय गाय के गोबर से टाइल्स बनना शुरू हो गए इस देश में टाइल्स हमस्त है जो छत में लगाते हैं और वो लगा दो तो टेंपरेचर पांच डिगरी कम कर देता है टेंपरेचर पांच डिग्री कम कर देए तो ऐसी अदबुत गाये भगवान ने हमको दी प्रकरती ने दी इसका संरक्षन संवर्धन हम करें मूत्र का उपयोग करें गोवर का उपयोग करें घी का उपयोग करें दूद का उपयोग करें और हर चीज उपयोग करेगी तो पढ़ेगी, मांग पढ़ेगी तो गाय आएगी, आप भी गाय रख सकते हैं, भारत में बहुत लोगों ने गाय रखी है, और कई लोग तो ये सुन सुन कर कार बेचके गाय ले आए, स्कूटर बेचके गाय ले आए, मोटर साइकल बेचके, क्योंकि वो कहते हैं, राजी वह आप ही बोलते हो, दस साल के बाद मिलेगा कि नहीं, डीजल, पेटरोल, भार्योसा नहीं, फिर ये कार करेगी क्या, बेल गाड़ी में लगा के ले जाना पड़ेगा, तो पहले ही गाय ले आओ, तो गोवर गैस तो मिल जाएगी, गैस मिल जाएगी, तो डीजल ना मिले तो ये जितनी भी बात हैं मैंने कही हैं, ये किताबों में हैं, गोमुत्र चिकित्सा पर विशेश किताब हमने बनाई है, उसमें बागवट्ट के 64 सूत्र है, सब तो नहीं लिए, 64 सूत्र है, वो आप चाहें तो ले जा सकते हैं, और वो पुस्तक पर मेरा कॉपी राइट नह करने नहीं आऊंगा, क्योंकि मैं मानता हूं ये बात जल्दी से जल्दी जादा से जादा लोगों तक पहुँचें, तो हमारा लक्ष है गाए बचे, और बागवट्ट चिकत्सा में गोमुत्र का उप्योग होने लगे, मेरा लक्ष तो वो है, पुस्तक जादा लोगों त तक जाएगी, तो तभी ये हो पाए, और मैं अकेला कितनी चाप चाप के बांटूंगा, मेरी एक लिमिट है, लेकिन सब अगर यही करने लग जाएं, तो लिमिट तूटेगी, ज्यादा लोगों तक पहुँचेगा, इस पे सीडी भी बनाई है, पुस्तक भी है, आप चाह हाँ, वो कल बात करने वाला, हल्दी की बात कल आएगी, हल्दी में भी बहुत कर्क्यूमिन है और अंटी कैंसर सारी प्रापरटी हल्दी में है, और दूसरी बात यह है, कि जैसे त्रिफला चूर्न है, मेथी है, गुमूतर है, तो ये क्या-क्या चीज़ सुबह में लोग अच्छा देखिए ये सवाल बहुत अच्छा है ये सवाल प्रदीब भाई का बहुत अच्छा है कि इतनी सारी चीजें अब आपके सामने हैं सवेरे क्या-क्या लें तो मैं आपको एक छोटी निवेदन ये विंती के रूप में करना चाहता हूं कि 30 तारीक को सुबह मैं एक स सेशन करना चाहता हूं आपके साथ इसी भवन में वो यही प्रशन का उत्तर देने के लिए क्योंकि ग्यान जब बहुत ज़्यादा हो जाता है ना तब हमारे सामने सेलेक्शन की समस्या आती है कि हम क्या-क्या करें अब सवेरे लेने के लिए इतनी चीज हो गई हैं तो कौन सी एक दो तीन चीजे करें जो आपके लिए परियाप्त हों वो मैं आपकी प्रकरती स्वभाव और चिकित्सा रोग के हिसाब से बताऊंगा जैसे वात वाले हैं वो क्या-क्या कर लें पित वाले हैं वो क्या-क्या कर लें कफ वाले हैं वो क्या-क्या कर लें और ये ज पंचामरत जो होता है वो इतना सुध होता है जिसकी कोई हद नहीं। मैंने इसका सद्विप्योग किया है पंचों चीजों को जिसको मिला करके आप लेओ तो जिन्द की भर की जैसी जैसी बीमारी हो वो आपकी दूर हो जाती है उसके बारे में आप बताते हैं। गाय का दूद गाय का घी गाय का मूत्र थोड़ा गाय के गोबर का रस और ये सब मिला कर थोड़ा गुड़ ये है पंचामरत इसमें गुड़ की जगे शहद भी मिला सकते हैं क्योंकि दूद में वैसे शहद नहीं मिलाते लेकिन गाय के मूत्र के साथ चलता है घी में शहद नहीं मिलाते लेकिन गाय के मूत्र के साथ चब तो पंचामरत बनाने की विधी उस तक में है आप ले लो ये पंचामरत का इनका जो रिजल्ट है वो पूरे देश में वैसा ही रिजल्ट है बात पित्त कफ तीनों पर एक साथ काम करता है बहुत गहराई से असर करता अपनार् पूशी की बात है चिन्नई में गोशाला है तो बहुत अच्छी बात है बस दुख की बात है कि उसका मैनेजमेंट सही नहीं है ये दुख की बात है तो आप गोशाला वालों से मिलके उसका कुछ मैनेजमेंट सुधार लो और मेरी तरफ से गारंटी दो कि एक भी गाय पॉल है जहां करीब 2700 गाय है यह सब उड़ी गाय है जो दूद नहीं दे रही है और हम इनका पालन कर रहे हैं आप जैसे लोग बोलते हैं कि management बराबर नहीं है यह बात नहीं है वही लोग बोलेंगे या तो उनको दूद नहीं मिल रहा है अगर वहां आके आप personally आके देखे तो आपको मालूब पढ़ेगा कि मैंने इस कैसे किया जाता है कहना बहुत easy है लेकिन करना बहुत मुश्किल है जिसे आप से विंती है कि आप सब लोग वहां का आईए देखिए और हमें किस तरह का सयोग दे सके आप सयोग दीजिए दन्यवाद बटाटा नहीं खाना नहीं सुबह सुबह खाना तो वेट नहीं बढ़ेगा रात को खाओ तो वेट बढ़े पराठा रात को नहीं खाना सुबह खाना आप थोड़ा या तो चूना खालो और आज जो बोला है थोड़े दिन या तो गोमूत्र पीलो एलरजी सब तरह की ठीक है चूना खाने नाक में डाल के सोना एक दिन में अगर आप महनत का काम करते हैं रात को मैं बोल रहा हूँ महनत का काम करते हैं मजदूरी करते हैं तो आठ गंटे नीद चाहिए महनत करते हैं आठ गंटे हैं और अगर महनत नहीं करते हैं सिर्फ बैठने का काम है तो 6-6 गंटे, 6-6 गंटे गोबर गैस गाय की गोशाला जो होती है न जहां गोबर है वहीं पर ये गोबर गैस बनती है और वहीं से सिलिंडर में भरके हम सबको दे सकते गोमूत्र वैसे ताजा हो 48 मिनिट में पी लेना चाहिए बोतल में भरके 4-5 दिन तक रख सकते काच की बोतल वीपी के लिए सबसे अच्छा मेथी दाला रात को पानी में डालके हाँ